हेलो गाइज, मेरा नाम है ankit joshi एंड स्वागत करता हूं आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। तो गाइज सबसे पहले तो सभी को हैप्पी न्यू ईयर 2021 आने वाला है एंड 2020 जाने वाला है। तो सबसे पहले तो सबको हैप्पी न्यू ईयर। एंड उसी के साथ आज की इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं कि इस तरह की आप फोटो एडिटिंग कैसे कर सकते हैं। तो मैंने सोचा कि न्यू ईयर आने वाला है तो यार कुछ इस तरह की आपको फोटो एडिटिंग बताई जाए एंड इसका आपको ट्यूटोरियल बनाया जाए। तो आज की इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं कि इसकी रीटचिंग, एडिटिंग, मैनिपुलेशन एंड इसका बैकग्राउंड चेंज, कैसे मैंने इसके कलर ग्रेडिंग की, तो सारा कुछ आपको बताऊंगा एंड किन किन एप्लीकेशन का मैंने यूज़ किया और जो भी बैकग्राउंड मैंने PNG वगैरह इनका यूज़ किया है इनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइस बिना टाइम वेस्ट के इस कमाल की वीडियो को अपन स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, इस फोटो की एडिटिंग अपन करेंगे PS touch application के अंदर। तो ये photoshop mobile version है, तो इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से जाके आप सिंपली इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एंड उसी के साथ जो सेम प्रोसेस मैं इसमें करूँगा वही सेम प्रोसेस आप पिक्सार्ट एप्लीकेशन के अंदर भी कर सकते हैं, बट मुझे करना था इसके अंदर तो मैंने इसके अंदर ये एडिटिंग कर दी। तो अब मैं आपको बताता हूँ। तो सिंपली इसको ओपन करेंगे, ये ओपन हो चुका है। तो सिंपली यहाँ से प्लस वाले आइकन में जाएंगे एंड अपनी फ़ोटो को लेके आते हैं। सो गाइज, मेरी ओरिजिनल फ़ोटो ये थी, तो इसको एडिटिंग करके मैंने वैसी फ़ोटो बनाई थी न्यू ईयर वाली। एंड इसके बाद इसका करना है बैकग्राउंड रिमूव। तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारे टूल्स मिल जाते हैं बैकग्राउंड रिमूव करने के लिए। तो जो मुझे सबसे ज़्यादा बेस्ट पसंद है वो ये है क्विक सिलेक्शन टूल। तो सिंपली इसको डन करेंगे। एंड अगर आपको फ़ोटोशॉप पे पूरा ट्यूटोरियल चाहिए, इसके एक एक टूल्स को एक्सप्लेन करना है, तो मैं आपको वो भी करके बताऊंगा, तो मुझे कमेंट सेक्शन में आप बता देना। तो इसके बाद सिंपली क्विक सिलेक्शन टूल को सेलेक्ट करना है एंड यहाँ से आप इसमें एक ऑप्शन और है शो पॉइंटर का, तो यहाँ से आप पॉइंटर भी सिलेक्ट कर सकते हैं, देखिए। एंड यहाँ से इसकी साइज़ को भी कम ज़्यादा कर सकते हैं, देखिए कुछ इस तरीके से। तो मैं इसको थोड़ा कम ही रहने देता हूँ। एंड उसके बाद क्या करना है आपको, कुछ इस तरीके से इस पर ड्रॉ करना है। तो एकदम पिक्सल्स एक आपके सेलेक्ट कर लेगा ऑटोमेटिकली, जो सेम कलर होगा तो ये ऑटोमेटिकली पूरी को सेलेक्ट कर लेगा। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है। तो सिंपली इस तरीके से भी आप इसका बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं। तो सिंपली मैं फटाफट से आपको बैकग्राउंड रिमूव करके बता देता हूँ। तो इस तरीके से भी आप इसका बैकग्राउंड रिमूव कर सकते हैं, ऐसे सेलेक्ट करना है एंड इस तरीके से, एंड ऑटोमेटिकली देखिए आपकी बॉडी को सेलेक्ट करता जाएगा। तो ये काफ़ी अच्छा टूल है इसके अंदर। एंड इसमें काफ़ी सारे और टूल्स हैं, तो उसको एक्सप्लेन करूँगा तो ये वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी। तो मैं सिंपली आपको बैकग्राउंड रिमूव करके बता देता हूँ फटाफट से।
सो गाइज अपने पिक्सल्स तो सेलेक्ट हो चुके हैं, बट इसमें हेयर्स का सिलेक्शन अपन को करना है। तो सिंपली इस वाले सिलेक्शन में जाएंगे एंड यहाँ पर एक रिफाइन एज का ऑप्शन दिखेगा आपको, उस पर क्लिक करना है एंड उसके बाद यहाँ से ब्रश की साइज़ को सेलेक्ट कर लेना है एंड इस तरीके से आपको ड्रॉ करना है। एंड देखिए आपके हेयर्स को एकदम परफेक्टली सेलेक्ट कर लेगा, एक एक हेयर्स आपके दिखेंगे फ़ोटो के अंदर, तो आपकी फ़ोटो एकदम नकली भी नहीं लगेगी। एंड इसको डन कर देना है। इसके बाद आपको एक ऑप्शन और करना है, यहाँ पर वापस इसमें जाना है एंड फीदर का ऑप्शन दिखेगा, तो इस पर क्लिक करना है एंड इसको बिल्कुल कम कर लेना है। तो इससे क्या होगा, इससे आपकी एजेस बिल्कुल शार्प हो जाएगी। तो इसको डन कर देना है एंड उसके बाद अपनी सब्जेक्ट को बैकग्राउंड से इरेज करना है। तो सिंपली यहाँ पर इस वाले सिलेक्शन में जाना है एंड वापस इसको एक्सट्रैक्ट कर लेना है। तो देखिए गाइस अपनी बैकग्राउंड से फ़ोटो एकदम वन क्लिक में रिमूव हो चुकी है। इसके बाद सिंपली आपको हाइड पॉइंटर करना है एंड इसके पिक्सल्स को डीसेलेक्ट कर देना है। तो ये देखिए पिक्सल एकदम डीसेलेक्ट हो जाएंगे। एंड उसके बाद क्या करना है, यहाँ से अब लेके आना है अपने रॉक का PNG को। तो सिंपली लेयर्स वाले सिलेक्शन में जाएंगे एंड यहाँ से प्लस वाले आइकन पे जाके अपने फ़ोटो को ऐड कर लेंगे। तो इस वाले पत्थर को या फिर ये रॉक PNG को आपको डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से जाके आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। एंड इसको थोड़ा सा इतना बड़ा कर लेंगे एंड इसको डन कर देंगे। अब देखिए अपनी सब्जेक्ट को लेके आना है, तो सिंपली सब्जेक्ट वाले लेयर को सबसे ऊपर रखेंगे एंड इसको यहाँ से एंड वाले सिलेक्शन पे जाके ट्रांसफॉर्म कर लेंगे। तो कुछ इस तरीके से आप ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं आपके अकॉर्डिंग एंड इसको डन कर देंगे। तो डन करने के बाद देखिए ये काफ़ी ज़्यादा बड़ी ऊपर से फ़ोटो लग रही है, तो इसको सिंपली एंड वाले सिलेक्शन में जाएंगे एंड इसको क्रॉप कर लेंगे, डन कर देंगे। डन करने के बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ से प्लस वाले आइकन में जाना है एंड अपने बैकग्राउंड को लेके आते हैं। सो गाइस ये सिंपल सा बैकग्राउंड है, तो इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो वहाँ से जाके आप भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं एंड अपनी फ़ोटो में लगा सकते हैं। एंड इस बैकग्राउंड को अपन लेके आ जाएंगे सबसे नीचे। सो गाइस अपने बैकग्राउंड PNG तो आ चुके हैं, बट अपना एक PNG और बाकी है। बट उससे पहले अपन करेंगे इसमें शेडो क्रिएट, शेडो बनाएंगे। देखिए यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा नकली नकली सी फोटो लग रही है। तो शेडो बनाने के लिए क्या करेंगे, सिंपली लेयर्स वाले सिलेक्शन में जाएंगे एंड यहाँ से प्लस वाले आइकन में जाके एम्प्टी लेयर को क्रिएट करेंगे एंड यहाँ से लेफ्ट साइड में एक पेंट टूल का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे एंड यहाँ से कलर्स को करेंगे ब्लैक एंड ब्रश की हार्डनेस को बिल्कुल कम, साइज़ को आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, ऑपेसिटी बिल्कुल थोड़ी कम एंड जो अपनी एम्प्टी लेयर है उसको सबसे ऊपर लेके आ जाएंगे एंड उसके बाद करनी है इसमें शेडो ड्रॉ। तो इस तरीके से आप शेडो ड्रॉ कर सकते हैं, देखिए। एंड यहाँ से कुछ इस तरीके से भी आप शेडो क्रिएट कर सकते हैं। आपके थोड़े जीन्स में भी रखेंगे तो ब्लैक ब्लैक सही लगेगा आपको, आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं।
तो इसके बाद अब लेके आते हैं वो पार्टी वाले PNG। तो उसको ऐड करने के लिए सिंपली फ़ोटो लेयर में जाएंगे एंड उसको ऐड कर लेंगे एंड इसको रखते हैं सबसे ऊपर। तो सिंपली सबसे पहले इसकी साइज़ को भी सेलेक्ट कर लेंगे एंड इसका भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा। तो अपनी बॉडी के ऊपर भी आ रहा है, तो सिंपली यहाँ से अपन इसको सेलेक्ट करेंगे एंड यहाँ से अपन इरेजर वाले टूल को सेलेक्ट करेंगे एंड इस तरीके से इनको इरेज कर लेंगे। तो जहाँ भी अपनी बॉडी पर आ रहा है उसको इरेज कर लेंगे कुछ इस तरीके से। अगर आप चाहें तो अपनी बॉडी पर भी रख सकते हैं, बट मुझे अपनी बॉडी पर रखना नहीं है। एंड उसके बाद क्या करना है गाइज, अपन को लेके आना है वो 2021 वाले PNG, cloud के PNG। तो उनका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो उनको सिंपली लेके आते हैं। एंड इसके ब्लेंडिंग मोड को अपन को चेंज करना है, तो इसका ब्लेंडिंग मोड रखेंगे आप स्क्रीन। एंड देखिए गाइज ये बिल्कुल परफेक्टली सेलेक्ट हो चुका है। एंड इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ, तो सिंपली ट्रांसफॉर्म पे क्लिक करेंगे एंड इसको कर देंगे यहाँ से डन। तो गाइस देखिए अपनी फ़ोटो एकदम परफेक्ट सेलेक्ट हो चुकी है। एंड इसके बाद एक अपन लेके आएंगे क्लाउड का PNG, तो उसको प्लस वाले आइकन पे जाना है एंड यहाँ से क्लाउड वाला PNG add कर लेना है। तो इस PNG को आपको ऐड कर लेना है कुछ इस तरीके से एंड इसको डन कर देंगे। एंड उसके बाद यहाँ से इसको थोड़ा सा रफ़ करना है, तो इसको थोड़ा रफ़ करने के लिए यहाँ से इरेजर वाला सिलेक्शन को करना है एंड इसको रफ़ कर लेना है। एंड ये देखिएगा इस अपनी फ़ोटो एकदम परफेक्ट हो चुकी है एंड इसको कर देंगे यहाँ से डन। अब इसकी करनी है अपन को कलर ग्रेडिंग। तो कलर ग्रेडिंग करने के लिए इसको लेके चलते हैं अडोबी Lightroom application के अंदर। सो गाइस अपनी फ़ोटो Lightroom application के अंदर आ चुकी है। तो ये Lightroom का प्रीमियम वर्जन है, एकदम फ्री वाला। तो इसको भी आप अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं, इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। एंड इसकी सबसे खास बात यह है, इस पर भी आपकी फ़ोटो क्वालिटी पर लॉस नहीं आता, तो आप सिंपली इसमें एडिटिंग कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर जाना है एंड यहाँ से वाइब्रेंस को इसका बढ़ा लेना है अराउंड 64 के आसपास। एंड उसके बाद यहाँ से लाइट्स वाले ऑप्शन में जाना है एंड इसकी थोड़ी सी शेडोज़ को कम कर लेना है। तो देखिए नीचे से यहाँ पर जो ये रोक है यहाँ पर आपकी शेडोज़ कम हो रही है। एंड थोड़े से ब्लैक्स को भी कम कर लेंगे एंड थोड़ा सा वाइट्स को कम एंड थोड़ा सा इसका कॉन्ट्रास्ट बढ़ाएंगे। एंड उसके बाद यहाँ पर वापस कलर्स वाले ऑप्शन में जाना है एंड यहाँ पर से कलर्स वाले ऑप्शन में जाना है, इधर से ऑरेंज कलर को सेलेक्ट करना है। जो अपना स्किन का टोन रहता है वो ऑरेंज कलर रहता है। उसके बाद इसको लुमिनेंस को बढ़ा लेना है इसकी, तो फुल एकदम फुल तो नहीं करना बट अराउंड 78 के आसपास। एंड थोड़ा सा सेचुरेशन बढ़ा लेंगे। एंड देखिए गाइस अपनी फ़ोटो में काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आपको दिखेगा, ये पहले थी एंड ये इसके बाद हो गई। तो देखिए काफ़ी ज़्यादा फ़र्क आपको हो जाएगा। एंड उसके बाद इसको डन कर देंगे। एंड उसके बाद आपको जो सबसे पहला वाला ऑप्शन है उस पर जाना है एंड यहाँ से प्लस वाले आइकन में जाके इसको सेलेक्ट करना है एंड इसको कुछ इस तरीके से आपको रखना है।
एंड इसको कर देंगे यहाँ से ऐसे। एंड इसके बाद जो आपका शूज़ एंड जो लेग्स है उसको इरेज करना है, तो इरेज करने के लिए सिंपली यहाँ से कुछ इस तरीके से आप इरेज कर सकते हैं एंड इसको इस तरीके से इरेज कर लेना है। एंड इसके बाद यहाँ से इस वाले कलर्स ऑप्शन में जाना है एंड इसकी शेडोज़ को और कम कर लेना है। तो देखिए अपनी शेडोज़ को कम हो चुकी है एंड थोड़ा सा कॉन्ट्रास्ट बढ़ा लेंगे, थोड़ी सी क्लैरिटी बढ़ा लेंगे एंड इसको यहाँ से कर देंगे डन। उसके बाद यहाँ पर कलर्स वाले ऑप्शन में जाना है एंड इसके वाइब्रेंस को थोड़ा सा और बढ़ा लेंगे। एंड उसके बाद जो नेक्स्ट ऑप्शन है उसमें जाना है एंड इसके थोड़ा सा विग्नेट इफेक्ट डालेंगे। तो देखिए अपने राउंड राउंड से एकदम ब्लैक हो चुकी है। एंड उसके बाद थोड़ा सा DH भी आप छेड़ सकते हैं अराउंड 7 के आसपास। उसके बाद फ़ोटो की शार्पनेस बढ़ानी है, तो नेक्स्ट ऑप्शन में जाएंगे एंड फ़ोटो की शार्पनेस बढ़ा लेंगे। देखिए फ़ोटो अपनी एकदम क्लियर हो जाएगी। एंड उसके बाद थोड़ा सा नॉइस रिडक्शन करेंगे। तो अपनी फ़ोटो ऑलमोस्ट डन हो चुकी है। जो सारी चीज़ें मैंने पहले की थी वही आपको मैंने करके बता दी। तो आप भी कुछ इस तरीके से एडिटिंग कर सकते हैं। तो मैं आपको इसका बिफोर एंड आफ्टर बताता हूँ। तो देखिएगा ये बिफोर था एंड ये आफ्टर। तो काफ़ी ज़्यादा अपनी फ़ोटो में चमक धमक आ चुकी है। एंड इसको सिंपली शेयर वाले ऑप्शन पे जाके सेव टू डिवाइस कर लेंगे।
सो I hope guys ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर इस वीडियो में आपको कुछ भी नया सीखने को मिला हो तो इस वीडियो को एक लाइक कर देना, नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे बताना कि ये फोटो एडिटिंग आपको कैसी लगी। और उसी के साथ अगर गाइज मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना चाहते हो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो वहां से जाके आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हो, या फिर मेरा यूजर नेम भी यहीं दिख रहा होगा। और उसी के साथ अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे सेट कर लेना ताकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। मैं मिलता हूं आपसे ऐसे ही कोई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।